राम पिता जनक भूपाल मणि, ससुर भानुकुल भानुपति रवि कुल के रव विपिन विदु गुण रूप निधान। लखन श्री रामचंद्र की जय। इनके पिता जनक जी राजाओं के शिरोमणि हैं, ससुर सूर्य कुल के सूर्य हैं और पति सूर्य कुल रूपी कुमुद वन के को खिलाने वाले चंद्रमा तथा गुण और रूप के भंडार हैं। श्री राम। मैं पुनि पौत्र वधु प्रिय पाई, रूप राशि गुणशील सुहाई, नयन पुतर कर प्रीत बढ़ाई, राख्यो प्राण जान किन लाई। फिर मैंने रूप की राशि सुंदर गुण और शील वाली प्यारी पुत्र वधु पाई। मैंने इनको आँखों की पुतली बनाकर इनसे प्रेम बढ़ाया और अपने प्राण इनके लगा रखे हैं, इनमें लगा रखे। श्री राम। कलप बील जम बहुविध बलाली, सींच सनेह सलिल प्रतिपाली, फूलत फलत भयो विधि बामा, जानी न जाए काहे परनामा। इन्हें कल्प कल्प लता के समान मैंने बहुत तरह से बड़े लाड़ चाव के साथ स्नेह रूपी जल से सींच कर पाला है। अब इस लता के फूलने फलने के समय विधाता बाम हो गए, कुछ जाना नहीं जाता कि इसका क्या परिणाम होगा। श्री राम। पलंग पीठ तजि गोद हिंडोरा, सिय नदीन पगुअवन कठोरा, जियन मूर जम जोगवत रहूं, दीप बाति नहीं टारन कहूँ। सीता ने पर्यंक पृष्ठ पलंग के ऊपर गोद और हिंडोले को छोड़कर कठोर पृथ्वी पर कभी पैर नहीं रखा। मैं सदा संजीवनी जड़ी के समान इनकी रखवाली करती रही हूँ, पर दीपक की बत्ती हटाने को भी नहीं कहती। श्री राम। सोई सिय चलन चाहत बन साथा, आयसु काहे होय रघुनाथा। चांद किरण रस रस के चकोरी, रवि रुख नयन सकय किम जोरी। वही सीता अब तुम्हारे साथ बन चलना चाहती है। हे रघुनाथ, उसे क्या आज्ञा होती है? चंद्रमा की किरणों का रस अमृत चाहने वाली चकोरी सूर्य की ओर कैसे किस तरह मिला सकती है? श्री राम।
करि के हरि निश्चर चरही दुष्ट जंतु बन भूर। विष वाटिका की सोह सुत सुभग संजीवनी मूरी। लखन श्री रामचंद्र की जय।
की जय। लखन
हाथी, सिंह, राक्षस आदि अनेक दुष्ट जीव जंतु वन में विचरते रहते हैं। हे पुत्र, क्या विष की वाटिका में सुंदर संजीवनी बूटी शोभा पा सकती है? श्री राम। वन हित कूल के रात किशोरी, रची बिरंच विषय सुख भोरी। पाहन क्रमिज में कठिन स्वभाव, ते नहीं कलेश न कानन काऊ। वन के लिए जो ब्रह्मा जी के विषय सुख को न जानने वाली कुल और भीलों की लड़कियों को रचा है, जिनका पत्थर के कीड़े जैसा कठोर स्वभाव है, जो उन्हें वन में कभी क्लेश नहीं होता।
कच्ची चावल जी।
श्रीराम के तापस तिय कानन जोगु, जिन तप हेतु तजा सब भोगु। सिय बन बसहि तात कहीं भांति, चित्र लिखत कपि देख डराती। अथवा तपस्वियों की स्त्रियां वन में रहने योग्य हैं, जिन्होंने तपस्या के लिए सब भोग तज दिए हैं। हे पुत्र पुत्र, जो तस्वीर के बंदर को देखकर डर जाती हैं, वो सीता वन में किस तरह रह सकेंगी? श्री राम। सुर सर सुभग बनज बनचारी, डाबर जोग की हंस कुमारी। अस विचार जस आयस होई, मैं सिख देव जान कहीं सोई। देव सरोवर के कमल में विचरने वाली हंसनी क्या गड़ैयों में रहने के योग्य हैं? ऐसा विचार कर जैसी तुम्हारी आज्ञा हो, मैं जानकी को वैसी ही शिक्षा दूं। श्री राम। जो सिय भवन रहे कहे अम्बा, मोह मोहि कहे हुए बहुत अवलंबा। सुन रघुबीर मातु प्रिय बानी, शील स्नेह सुधा जनुसानी। माता कहती हैं, यदि सीता घर में रहे तो मुझको बहुत सहारा हो जाए। श्री रामचंद्र जी ने कहा, माता की प्रिय वाणी सुनकर जो मानव शील और स्नेह रूपी अमृत से सनी हुई थी। श्री राम कहे प्रिय बचन विवेक मन, कीन मातु पर तोष। लगे प्रबोधन जान कहीं, प्रकट विपन गुण दोष। लखन श्री रामचंद्र की जय।
लखन रामचंद्र की जय। लखन सिया रामचंद्र की जय।
जय। विवेकमय प्रिय वचन कहकर माता को संतुष्ट किया। फिर वन के गुण दोष प्रकट करके वे जानकी जी को समझाने लगे। श्री राम।
मम्मा पास आना मम्मा।
एक नया श्रोता जुड़ गया है हमारे उसमें कथा में, मिट्ठू विचरण करता हुआ बल्लू हमारे डर रहे। बहुत सुंदर प्रसंग चल रहा है। श्री रामचंद्र जी माता सीता को समझाने का प्रयास कर रहे हैं ताकि वो वन को ना जाएं। मातु समीप कहत सकुचाही, बोले समो समुझ मन माही। राजकुमारी सिखावन सुनहु, आन भांति जिय जनि कछु गुनहु। माता के सामने सीता जी से कुछ कहने में सकुचाते हैं, पर मन में यह समझकर कि यह समय ऐसा ही है, वे बोले, हे राजकुमारी, मेरी सिखावन सुनो, मन में कुछ दूसरी तरह ना समझ लेना। श्री राम। आपन मोर नीक जो चहु, बचन हमार मान ग्रह रहे। आयस मोर सी सासु शिवकाई, कहे विधि बामन भवन भलाई। जो अपना और मेरा भला चाहती हो तो मेरा वचन मान कर घर रहो। हे भामिनी, मेरी आज्ञा पालन, मेरी आज्ञा का पालन होगा, सास की सेवा बन जाएगी। घर रहने में सभी प्रकार से भलाई है। श्री राम। यही ते अध के धर्म नहीं दूजा, सादर सास ससुर पद पूजा। जब जब मात करही सुध मोरी, होई हही प्रेम विकल मति भोरी। आदर पूर्वक सास ससुर के चरणों की पूजा करने से बढ़कर दूसरा कोई धर्म नहीं है। जब जब माता मुझे याद करेंगी और प्रेम से व्याकुल होने के कारण उनकी बुद्धि भोली हो जाएगी।
रामायण सुन रामायण।
तब तब तुम कहे कथा पुरानी, सुंदर समुझायहु मृदुबानी। कहाउ सुभाय शपथ सत मोही, समुख मातु हित राखहु तू ही। हे सुंदरी, तब तब तुम कोमल वाणी से पुरानी कथाएं कह कह कर इन्हें समझाना। हे समुख सुमुखी, मुझे सैकड़ों सौगंध है, मैं यह स्वभाव से ही कहता हूँ कि मैं तुम्हें केवल माता के लिए ही घर पर रखता हूँ। श्री राम। गुरु श्रुत सम्मत धर्म फल पायो बिनहि कलेश, हठ बस सब संकट सहे, गालव न होस नरेश। लखन श्री रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, तुलसीदास की जय, बोलो भाई सब संतन की जय।
चंद की जय, हनुमान की जय, तुलसीदास की जय, सब संतन की जय।
एक नए संत जी देख लीजिए।